मुझे लगता है ये सब बातों को भटकाने का मुद्दा है। असली बात क्या है? असली बात क्या है कि इस लोकतंत्र में अडानी पर सदन में 40 मिनट के भाषण के 18 अंक राहुल गांधी जी के एक्सपंज किए जाएँगे। असलियत यह है कि 7 फरवरी को वो भाषण देंगे और 9 दिन बाद 16 फरवरी को अहमदाबाद हाई कोर्ट में पूर्णेश बूथवाला या पूर्णेश मोदी जिसने अब अपना नाम रख लिया है, वो जाकर अपनी ही स्टे एप्लीकेशन विथड्रॉ करेंगे और कहेंगे कि मैंने सेशंस कोर्ट में जो चल रही थी स्टे, जो लोअर कोर्ट में चल रहा था, उसके लिए स्टे दिया था, मैं ही विथड्रॉ करता हूँ। फिर फास्ट ट्रैक हियरिंग होती है, तेईस तारीख को एक फिक्स जजमेंट आता है और उस जजमेंट के बाद राहुल जी की सदस्यता चली जाती है। यह रिवर्स इंजीनियरिंग है। आज तक इस देश में ऐसे मसले पर किसी को दो साल की सजा नहीं मिली है। अगर एक साल ग्यारह महीने उनतीस दिन की सजा मिलती तो राहुल गांधी जी की सदस्यता नहीं जाती। इसीलिए मेरा मानना है ये फिक्स्ड मैच था सरकार की ओर से। वो चाहते थे कि राहुल गांधी जी सदन में ना बोले, क्योंकि उनको पता था जब वो बोलेंगे वो अडानी पर इनका मुखौटा और इनको बेनकाब करेंगे, अडानी पर इनकी कलई और खोलेंगे। वो ये जानते थे। और इसीलिए जब राहुल गांधी जी ने दो बार लिखित में और एक बार मिलकर स्पीकर से बोलने का टाइम मांगा तो टाइम क्यों नहीं दिया गया? स्पीकर कहते हैं आप मेरे साथ चाय पी लीजिए, मैं आपको बोलने नहीं दे सकता हूँ। क्यों नहीं बोलने दे सकते हैं भाई? और अगर आपको लगता है कि राहुल गांधी की सदस्यता खत्म कर कर मीडिया पर ऐसे ये कानून लगाकर वर्ल्ड वाइड मीडिया को सेंसर करके एक एजेंसी बिठा देगी जो किसी चीज को भी फेक न्यूज बताकर सारे प्लेटफॉर्म से न्यूज हटवाएगी, अगर आप आवाज दबा सकते हैं तो असलियत यह है, ये आपकी कायरता, आपकी बौखलाहट, आपकी घबराहट दिखाती है और लोग अच्छी तरह से ये समझ रहे हैं।